Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है। और जैसा कि कल से जो नोटिस आया है कि भाई HPSC PGT screening exam के ऊपर जो है वो स्टे लग गया है तेरह सितंबर तक, ठीक है। उसके बाद जो है बच्चों और स्टूडेंट और स्टूडेंट के बीच में जो है एक बहस छिड़ गई है। कई बच्चों को लग रहा है कि जो हमने Court Case किया है वो बिल्कुल सही किया है, और कई बच्चों को लग रहा है कि इस Court Case की वजह से जो है एग्ज़ाम जो है अब होगा ही नहीं, इनकी वजह से एग्ज़ाम जो है वो जो है पोस्टपोन्ड हो गया है। अगर Court Case नहीं होता तो एग्ज़ाम जो है वो अप्रैल मई में हो जाता, ये बच्चों का यहाँ पे मानना है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि जो Court Case आपका हुआ है वो सही है या गलत है। अगर Court Case नहीं होता तो क्या एग्ज़ाम आपका अप्रैल और मई में कंडक्ट करवा लिया जाता? क्या HPSC सीरियस थी एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने के लिए, या फिर जो है स्टूडेंट वर्सेस वर्सेस स्टूडेंट में जिन्होंने Court Case किया है और जिन्होंने जो इसके अगेंस्ट है, दोनों में कौन सही है कौन गलत है, सारी चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए भाई शुरू करते हैं। देखो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो हाईकोर्ट ने pgt भर्ती प्रक्रिया पर लगाई रोक, अगली सुनवाई जो है वो तेरह सितंबर को होगी। तो जब तक आपका जो है नहीं हो जाता प्रॉपर एग्जाम तो आप भूल ही जाओ। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई बीस अप्रैल को जो है कल आपका जो है ये फैसला आया है कि भाई ये स्टे लग गया है। और जो बच्चों का कहना है कि भाई अगर ये स्टे नहीं लगता, अगर ये जो है आपका Court Case नहीं होता, एग्ज़ाम जो है वो अप्रैल मई में हो जाता, जो कि भाई उन बच्चों को गलतफहमी है कि एग्ज़ाम हो जाता जहाँ तक है, क्योंकि अगर एग्ज़ाम उनको लेना होता तो 2019 में ये भर्ती आई थी, कोई जो है अभी नहीं है कि रिसेंटली की भर्ती है तीन चार महीने पहले की। आप खुद सोच सकते हो कि जो है चार साल हो मतलब हो जाएँगे अभी एक दो महीने में, अगस्त सितंबर में आया था 2019 में नोटिफिकेशन, तो आप देख सकते हो कि चार साल मायने रखते हैं। पहले आप, आप सभी को पता है कि भाई ये लिखित परीक्षा का क्राइटेरिया बदल दिया गया। 27 दिसंबर 2022 को आवेदन की जो है अंतिम तारीख थी, 1 जनवरी 2023 तक बढ़ा दी गई। उसके बाद 16 मार्च 2023 को घोषणा किया गया कि भाई आ, कि पैटर्न को जो है वापस ले लिया है। उससे पहले जो है आपका जब फॉर्म भरे गए थे तो एग्ज़ाम जो है, examdate जो है उन्होंने बता दी थी कि सेकंड और थर्ड वीक में हम एग्ज़ाम लेंगे, ठीक है। अगर ऐसा ही होता, मतलब बच्चे कह रहे हैं कि भाई पहले 50% और नेगेटिव मार्किंग को लेके भी जो है Court Case हुआ था, जो कि गलत है। Court Case हुआ था, आप, आप सभी को पता है कि भाई जो आपका मई तक जो स्टे लगा हुआ है चार सब्जेक्ट के ऊपर, चार सब्जेक्ट के ऊपर pgt के चार सब्जेक्ट के ऊपर Court Case में हो रखा है, जिसमें Court Case था आपका कि भाई बच्चे जो हैं वो कम हैं, मतलब एस्टेट क्वालिफाइड बच्चे जो हैं वो कम हैं और जो उनकी जो पोस्ट निकली निकली है वो ज़्यादा है। तो उन्होंने इसलिए Court Case किया था कि भाई उनको डायरेक्ट ही रिक्रूट करवा लो, क्योंकि भाई इतने एस्टेट क्वालिफाइड बंदे ही नहीं है उस, उसके अंदर, तो उनको डायरेक्ट ही हो जाए, है ना। वो फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेंगे फिर नेगेटिव मार्किंग के साथ, तो उन चार सब्जेक्ट पे Court case हुआ था। जो बच्चे ये कह रहे हैं कि भाई फिफ्टी परसेंट और नेगेटिव मार्किंग के ऊपर भी बच्चों ने पहले Court Case किया था कि उनको ऑब्जेक्टिव से भी दिक्कत थी, अब सब्जेक्टिव आ गया, इससे भी दिक्कत है, तो जो कि गलत है। अगर Court Case अगर फिफ्टी परसेंट और नेगेटिव मार्किंग पे होता तो सभी वैकेंसीज पे आपका स्टे लगता, सभी पे ही लगता, लेकिन सिर्फ चार सब्जेक्ट पे पहले स्टे लगा था मई तक। <clears throat> उसके बाद जो बाकी सब्जेक्ट थे उन पे कोई स्टे नहीं था, उनका एग्ज़ाम जो है वो होना था। लेकिन एचपीएससी को ही पता नहीं क्या होगा कि उन्होंने प्री मेंस और जो है इंटरव्यू का जो है क्राइटेरिया यहाँ पे रखा। इस इन्हीं सारी चीज़ों को आप देख सकते हो। फिर उन्होंने जो है जब सेकेंड और थर्ड वीक में उन्होंने एग्ज़ाम का बोला है ना, तो उसके बाद जो उन्होंने एक नोटिस भी निकाला। अगर आप एचपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे तो आप देखोगे कि उन्होंने ये नोटिस निकाला मार्च में कि किसी कारणवश हम फरवरी में एग्ज़ाम नहीं ले पाए, आपका एग्ज़ाम जो है वो जल्द ही जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। तो बच्चों को लग रहा था कि मार्च एंड या जो है जो है अप्रैल में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, लेकिन फिर आपको जो है 20 मार्च को जो है स्कीम पैटर्न के ऊपर जो है बदलाव के पूरे आ गए कि भाई हमने जो है जो हमारा जो हमने पैटर्न दिया था उसको हम विड्रॉल कर रहे हैं। और उनतीस मार्च को जो है प्रॉपर आपका जो है जो नया पैटर्न था वो आउट हो गया, ठीक है। तो आपको लग रहा है, जिन बच्चों को लग रहा है कि भाई एग्ज़ाम अगर जो है स्टे नहीं लगता तो एग्ज़ाम हो जाता, तो जो कि मुझे तो नहीं लग रहा कि अगर स्टे नहीं लगता तो एग्ज़ाम जो है एचपीएससी ले लेती, जो कि नहीं, क्योंकि अगर उनको एग्ज़ाम लेना होता तो पहले ही अपने पैटर्न के अकॉर्डिंग ले लिया जाता। और <clears throat> ये है कि भाई एग्ज़ाम आपका अब जो है वो कब होगा, अब हम नहीं बोल सकते कि कब होने वाला है, क्योंकि हो सकता है कि भाई 2023 का भी अब तो एचटेट जो है वो इंक्लूड हो जाए, है ना, पूरे चांसेस हैं। और इतने सारे एचटेट इकट्ठे ही नहीं होते। अगर हम बात करें सीधी सी 2019 में जो वैकेंसी आई थी, 2020 नहीं तो 2021 में अगर ये एग्ज़ाम करवा लेते तो इतने सारे एचटेट वाले बच्चे भी नहीं होते, और जिन बच्चों की वैलिडिटी जा रही है उनकी वैलिडिटी या एज भी नहीं जाती, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की एज भी तो एक जो है एक, जो जा रही है। आप एज के साथ साथ जो है जो एचटेट की जो वैलिडिटी रहती है वो भी एक्सपायर हो रही है। तो बहुत सारे रीजंस हैं भाई जो कि एक गलत है। इतने चार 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 साल पाँच पाँच साल एक भर्ती को लटकाना जो कि पूरी नहीं हो रही सरकार, और मतलब इतने कुछ ज़्यादा कैंडिडेट भी नहीं है कि बहुत लाखों में कैंडिडेट हैं कि हमसे जो है कंडक्ट नहीं हो पा रहा है, या हम इस तरीके से फिल्ट्रेशन कर रहे हैं, या हमें क्वालिटी ऑफ स्टूडेंट चाहिए या फिर डायमंड चाहिए। जो एचपीएससी का कहना है कि भाई हमें तो डायमंड चाहिए, हमें जो है टीचर में डायमंड चाहिए, तो वो डायमंड भाई इससे पहले भी टीचर लगे हैं, है ना, ऐसा नहीं है। तो अब कुछ नहीं बोल सकते। बाकी आप लोगों की क्या राय है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि भाई ये जो Student Vs Student चला हुआ है, क्योंकि मैंने कल जो है मैं डाला था तो कई बच्चों का ये कमेंट था कि भाई भाई आप लोगों ने सही नहीं किया, कई बच्चों का था कि हमने तो बिल्कुल सही किया है, अगर यही वाला क्राइटेरिया होता तो सिलेक्शन तो वैसे भी नहीं होना था किसी का। तो आप लोगों को क्या लग रहा है कि जो Court Case हुआ है, जो Court Case हुआ है वो सही है या गलत है? Court Case हुआ है वो सही है या गलत है? सही है तो कितना परसेंट है, गलत है तो कितना परसेंट है, अगर नहीं होता तो कब तक एग्जाम हो जाता? आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
ठीक है। और प्लस जिन बच्चों को लग रहा है कि भाई हम नए एग्ज़ाम पैटर्न से निकाल लेते हैं, हमारा हो जाता, वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो आप लोगों की क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.